तो भगत सिंह क्या करते हैं, वो पंजाब में ही एक संगठन स्थापित करते हैं जिसका नाम था नौजवान सभा। मैं यही लिखूंगा आगे, नौजवान सभा या फिर नौजवान भारत सभा। मैं खाली नौजवान सभा लिखूंगा, कई पुस्तकों में नौजवान भारत सभा भी मिलता है। तो इसकी स्थापना की भगत सिंह ने कब, 1926 में। अब इस संगठन का उद्देश्य क्या था, नौजवान सभा का जो संगठन था इसके उद्देश्य क्या था, तो लोगों को राजनीतिक रूप से जागरूक करना, लोगों को जो है बताना कि ये जो अंग्रेज सरकार है ये हमारा किस तरह शोषण कर रही है और हम जो है इनको देश से बाहर निकालेंगे और अपनी यहाँ के लोगों की सरकार स्थापित करेंगे। तो ये नौजवान सभा का उद्देश्य था। अच्छा, इस नौजवान सभा को स्थापित करने में भगत सिंह का किन किन लोगों ने साथ दिया था, उस उनका नाम आप लोग याद रखिएगा। एक तो थे यशपाल, यशपाल ये भी बहुत बड़े क्रांतिकारी थे, छबील दास, यशपाल और छबील दास भगत सिंह, इन लोगों ने मिलकर के नौजवान सभा को स्थापित किया। आ, बाद में फिर जो सुखदेव थे, भगवती चरण वोहरा हो गए, राजगुरु हो गए, जय गोपाल हो गए, ये सब भी जो है इसके साथ जुड़ जाते हैं। फिर चंद्रशेखर आजाद जी तो थे ही थे और जो दूसरे क्रांतिकारी थे वो सब भी इनसे जुड़ जाते हैं। ये पंजाब में इनका काफी ज्यादा प्रचार प्रसार किया जाता है। अब जो नौजवान सभा है, चूंकि भाई गांधी जी के जो विचार थे उसके हिसाब से इनको चलना नहीं था, ये थोड़ा सा हिंसा, थोड़ा क्या बहुत ज्यादा हिंसा करने को भी तैयार थे। जो नौजवान सभा थे, जो HSRA थे, जो क्रांतिकारी थे, वो पूरी तरह हिंसा पर आधारित था। तो यहाँ क्या होता है, नौजवान सभा से लोग जो है काफी ज्यादा प्रेरित होते हैं, लोग जुड़ने लगते हैं, मतलब ये जो प्रचार प्रसार करते हैं उससे लोग जो है काफी प्रभावित होते हैं। अब वहां की जो सरकार है पंजाब की स्थानीय सरकार, वो बड़ा डर जाती है कि भाई कौन है यार इस टाइप से लोगों को बड़ा प्रभावित कर रहा है। तो भगत सिंह को वहां गिरफ्तार कर लिया जाता है। उन्नीस सौ सत्ताईस में भगत सिंह पहली बार गिरफ्तार हुए। उस समय क्या उम्र रही होगी उनकी, बीस वर्ष। तो वो जो है गिरफ्तार कर लिए जाते हैं, उनको जेल में बहुत ज्यादा टॉर्चर किया जाता है कि बताओ तुम्हारे साथी कौन कौन है, कहां तुम्हारा ठिकाना है, इस टाइप से। तो उस टाइम पे वो उतने बड़े क्रांतिकारी के रूप में नहीं उभरे थे, लेकिन पंजाब में जो नौजवान सभा के कारण वो बहुत ज्यादा प्रसिद्ध हो गए थे। तो उनको जो है पूछा जाता है, टॉर्चर किया जाता है, लेकिन वो मुंह नहीं खोलते, कुछ बताते नहीं है। अब यहां पर जो उन्नीस सौ सत्ताईस में जब ये गिरफ्तार हुए थे ना, तो इनके जमानत के लिए साठ हजार रुपए की मांग की गई थी। साठ हजार, सिक्सटीन थाउजेंड, सिक्सटी थाउजेंड, माफी चाहूंगा, साठ हजार। तो साठ हजार उस जमाने में बहुत बड़ी रकम होती थी, साठ हजार, सिक्सटी थाउजेंड। लेकिन उनके जो पिता थे सरदार किशन सिंह, चूंकि उनके पास बहुत सारी जमीन वगैरह थी, खेतीबाड़ी बहुत अच्छी थी, तो हो सकता है उन्होंने कुछ जमीन वगैरह बेच करके इस रकम का इंतजाम किया और अपने बेटे को छुड़ा लिया।